Hi twelfhies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और आज हम करने जा रहे हैं गाइस Share capital चैप्टर में cash book topic. Cash book आपने इलेवेंथ क्लास में पढ़ा था, लेकिन ये ट्वेल्थ में भी है, जो कि एक छोटा सा पार्ट है किस चैप्टर का, Share capital चैप्टर का। कंसेप्ट क्या है इसमें Cash Book का? Cash Book का मतलब तो हम सबको क्लियर है ना, जिसमें कैश ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड की जाती हैं। तो देखो Share capital चैप्टर में भी बहुत सारी बहुत Hi twelfhies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और हम लोग करने जा रहे हैं Share capital चैप्टर में cash book topic. Cash book वैसे आपने इलेवेंथ क्लास में पढ़ा है, लेकिन ट्वेल्थ में भी है। ये बहुत छोटा सा पार्ट कौन से चैप्टर में, Share capital चैप्टर में। Share capital चैप्टर में Cash Book बनाई जाती है। कई क्वेश्चंस हमारे इसके आ जाते हैं जिसमें Cash Book के साथ साथ हमें वो लेजर बनाने को भी बोल देते हैं। तो ये होता क्या है कंसेप्ट, देखो Cash Book का कंसेप्ट सेम है, जिसमें कैश ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड की जाती है उसे Cash Book कहते हैं, जिसमें कैश ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड की जाती है उसे Cash Book कहते हैं। कैश भी और बैंक भी। तो आपने अगर पढ़ा हो तो single column double column cash book पढ़ा है ना, तो सिंगल कॉलम जिसमें सिर्फ कैश ट्रांजैक्शन है, डबल कॉलम जिसमें बैंक के भी ट्रांजैक्शन है। हम यहाँ पे जो Cash Book बनाते हैं उसमें हम सिर्फ बैंक कॉलम लेते हैं। क्यों? क्योंकि अमाउंट हमारा बहुत सारा आना होता है कंपनी का। जब कंपनी शेयर इशू करती है तो बहुत ज़्यादा अमाउंट आता है, तो हम कैश में नहीं लेते, हम उसे सीधा कहाँ ट्रांसफर करवाते हैं, अपने बैंक अकाउंट में। इसलिए हम कौन सा कॉलम बनाते हैं गाइस, बैंक कॉलम। सो ये हमारी Cash Book होती है। अब हमारे Share capital चैप्टर में आपने देखा होगा कि जो भी ट्रांजेक्शन्स पास की जाती हैं, जैसे एप्लीकेशन रिसीविंग की, ठीक है, उसके बाद ड्यू की, फिर अलॉटमेंट ड्यू की, फिर रिसीविंग की, तो जो जो ट्रांजैक्शंस बैंक से रिलेटेड है, कैश से रिलेटेड है, वो हमारी Cash Book में आएगी। और जो हमारी कैश से नहीं रिलेटेड, जिसमें कैश का बैंक का कोई जिक्र नहीं है, वो हमारी नॉर्मल जनरल एंट्री पास की जाती है। सो, हमारी जनरली एप्लीकेशन की दो एंट्रीज होती हैं, जिसमें एक कैश से रिलेटेड है, एक आ, क्या कहते हैं ट्रांसफर की है। अलॉटमेंट एक ड्यू से रिलेटेड है, दूसरी रिसीविंग की है। तो जो बैंक से रिलेटेड है वो बैंक में आएगी और जो ट्रांसफर की एंट्री है वो हम जनरल एंट्री पास करेंगे, ठीक है। सो गाइज इसके लिए मैंने एक एग्जांपल लिया है इस कंसेप्ट को समझाने के लिए, जिसमें एबीसी लिमिटेड इशू करती है one lakh equity shares of rupees ten each, जिसमें एप्लीकेशन हमारी थ्री रुपीज है, अलॉटमेंट हमारी थ्री रुपीज है and first and final call हमारी फोर रुपीज है। तो three plus three plus four कितना हो गया, three plus three six, six plus four ten. तो हमारे पूरे टेन रुपीज कवर हो रहे हैं, ठीक है। अब Cash Book कैसे बनेगी, एंट्रीज कैसे पास की जाएगी।
सबसे पहली एंट्री गाइस, जो भी आपने बेसिक क्वेश्चन किया है फर्स्ट पार्ट में मैंने जैसे आपको सिखाया है, तो सबसे पहली एंट्री क्या होती है, रिसीविंग की एप्लीकेशन मनी, ठीक है। तो वो रिसीविंग की एंट्री कहाँ होगी, हमारे Cash Book में होगी। किस नाम से? नॉर्मल एंट्री क्या होती है गाइस हमारी, bank account debit to share application. So bank means cash book हमारी डेबिट होगी। Cash Book का बैंक कॉलम हम यहाँ यूज कर रहे हैं, not cash column, ठीक है। Cash Book एक ही बनती है, उसमें दो कॉलम आते हैं, याद है single column double column eleventh में पढ़ा था। सो Cash Book का bank column we are using. Debit side क्या एंट्री पास होगी, bank account debit to share application. तो हम यहाँ लिख देंगे टू Share एप्लीकेशन अकाउंट। अगर इक्विटी है तो equity share application account. One lakh into three, three lakh, ठीक है। नेक्स्ट एंट्री हम जनरली क्या पास करते हैं, share application to share capital. तो हम वो एंट्री भी पास करेंगे, बट Cash Book में नहीं, अलग से। कितना आ जाएगा, थ्री लाख, ठीक है। सो ये हो गई हमारी एप्लीकेशन। अब सेकंड दो, मतलब एप्लीकेशन की दो एंट्री होती है, समझ आई, एक बैंक में जाएगी और एक नॉर्मल जनरल एंट्री पास होगी जर्नल में हमारी, राइट। सेकंड होती है अलॉटमेंट। अलॉटमेंट सबसे पहले हम ड्यू करते हैं, उसमें कोई पैसा नहीं आता, सो हम ड्यू की एंट्री करते हैं। नरेशन गाइज I hope आप सबको इस समय आती है, और अगर नहीं आती तो फर्स्ट पार्ट देखना है वीडियोस का, Share capital चैप्टर, उसमें मैंने कराई है। अब गाइज शेयर अलॉटमेंट ड्यू की एंट्री होती है share allotment to share capital, जो कि again one lakh into three कितना हो गया, थ्री लाख। अब नेक्स्ट एंट्री होती क्या है, रिसीविंग की। सो रिसीविंग की एंट्री हमारी Cash Book में आ जाएगी to share allotment account three lakh, ठीक है। Next first and final call due करना, तो हमें पता है first and final call to share first and final call account to share capital. अब one lakh into four that is four lakh. अब रिसीविंग की क्या करेंगे, to share first and final call account four lakh, ठीक है। सो टोटल पैसा हमारे पास कितना आ गया guys, three lakh three lakh six lakh plus four ten lakh. अब ये हमारा क्लोज हो जाएगा कि भाई कंपनी के पास कितना पैसा आ रखा है by balance C D ten lakh rupees.
अब गाइस अगर वो ये कहते हैं लेजर बनाओ, सो, देखो मैं यहाँ पे आपको Share capital का और एप्लीकेशन का लेजर बनाना सिखा रही हूँ। इसके साथ जैसा एप्लीकेशन का बनेगा वैसे ही अलॉटमेंट का बनेगा, वैसे ही फर्स्ट कॉल का। देखो Share capital का लेजर कैसे बनेगा, Share capital क्रेडिट हो रहा है, ठीक है, और तीनों जगह क्रेडिट हो रहा है। जिन जिन से क्रेडिट हो रहा है, हमें पोस्टिंग आती है normally, share capital account credit हो रहा है, so we will post on credit side. किससे हो रहा है? Share एप्लीकेशन से, शेयर अलॉटमेंट से and share first and final call से। ठीक है, प्रॉपर लिखना है आपको, प्रॉपर स्पेस के साथ। यहाँ पे थोड़ी स्पेस की कमी है गाइस, इसलिए मैं ऐसे लिख रही हूँ। सो ये टेन लाख से आपका Share capital क्लोज हो जाएगा। यहाँ पे आप टू बैलेंस सी डी लिख दोगे टेन लाख। उसके बाद हमें एप्लीकेशन का अगर लेजर बनाना है, देखो शेयर एप्लीकेशन क्या हो रही है, डेबिट हो रही है, किससे? Share capital से। तो टू शेयर एप्लीकेशन किससे डेबिट हो रही है? Share capital से, थ्री लाख। फिर हमने इस एप्लीकेशन को कहाँ ट्रांसफर कर रखा था? बैंक में। So by bank account three lakh और ये हो गई close. In a same way guys, जैसे एप्लीकेशन का अकाउंट बना है सेम अलॉटमेंट का बनेगा। यहाँ पर Share capital आएगा और बाय बैंक में ट्रांसफर हो जाएगा। Same first and final call होगा, बैंक में ट्रांसफर हो जाएगा। तो इस तरीके से हम इसमें लेजर्स बनाते हैं और Cash Book बनाते हैं। सो, ये एक ब्रीफ uh, इंफॉर्मेशन थी about the cash book. I hope आप लोगों को समझ आई होगी। अगर गाइस समझ आई है तो इस वीडियो को लाइक Share एंड कमेंट करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और अपने डाउट आप मेरे से youtube और इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। Thank you.